Hi friends, welcome back to my channel. I am Akash. I hope आप लोगों ने पिछला लेसन देख लिया होगा। तीन लाख से ज़्यादा व्यूज़ हो चुके हैं, हज़ार से ऊपर कमेंट्स हैं, दस हज़ार से ऊपर लाइक्स हैं। बहुत लोगों ने बहुत कुछ सीखा उस वीडियो से। स्टाफ नोटेशन बेसिक्स अगर आपने नहीं देखा हो, ऊपर आई बटन पे उसका लिंक आ रहा है, ज़रूर देखिए, वरना आपको ये नहीं समझ में आएगा। इस लेसन में मैं एक Bollywood tune
One and two and three uh, and one two three four and one and two and three uh, and one two three.
Staff पे लिखने वाला हूँ। मुझे बहुत सारे कमेंट्स आए थे कि बॉलीवुड ट्यून स्टाफ पे लिख के दिखाइए, सो आज हम लिखेंगे। बट उस बॉलीवुड ट्यून को लिखने से पहले आपको कुछ चीज़ें जाननी होंगी। सिक्सटीन्थ नोट्स, डॉट्स, टाइस क्या होता है जानते हैं। एट्थ नोट आपको अगर याद हो तो हम इसको ऐसे गिनते थे ना, one N two N three N four N. I hope आपको याद है, पिछला वीडियो आपने देखा है, नहीं देखा है तो प्लीज़ उसको जाके देखो, वरना नहीं समझ में आएगा। अब इनके भी सब डिवीजन हमने कर दिए हैं और दो फ्लैग लगा दिए हैं। ये होता है वन ई, इसका दो सब डिवीजन, इस वाले के दो सब डिवीजन हो गए एंड अ। सो अगर मैं एक बार की बात करूं, लास्ट टाइम हमने ये डिस्कस किया था, तो ये चार मिलके जुड़ जाएंगे आपस में, वन ई आना, टू ई आना, थ्री ई आना एंड फोर ई आना। इसको मैं आपको एक बार बताता हूँ कि कैसे बजाया जाएगा। One two three four, one E आना, टू ई आना, थ्री ई आना, फोर ई आना, टा डा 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 टा डा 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 टा डा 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 टा डा डा डा। एक बीट पे चार नोट्स हैं, ये होता है आपका सिक्सटीन नोट्स। एट्थ नोट क्या था? One and two and three and four and. अगर मैं इसके अगेंस्ट ये लिखना चाहूँ सो ये ऐसा चलेगा। कैसा होगा? One two three four, one and two and three and four and one E and two E and three and four E and one and two and three and four and. Crotchet लिखना चाहूँ इसके अगेंस्ट, वन टू थ्री फोर, नीचे से ऊपर चलते हैं, one two ready start, one two three four, one and two and three and four and one E and two E and three and four E and. But आपको इतना हलवा गानों में नहीं मिलेगा, गानों में थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड मिलता है। कैसे मिलता है मैं आपको सारी परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन दिखा देता हूँ कैसे आपको मिलने वाली हैं चीज़ें। ओके, इतना समझ में आ गया? नहीं समझ में आया तो पॉज करो, डायरी में लिखो। अब देखो गानों में कैसा मिलने वाला है। अब ये जो आपका वन ई एंड अ है ना, इसको मैं ऐसे मान लेता हूँ कि ये पॉइंट ट्वेंटी फाइव इसको मिल रहा है, point two five, point two five, point two five, point two five. एक बीट हो गई, बिल्कुल हो गई। One by four, one by four, one by four, कुछ भी कर लो यार, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, समझ में आना चाहिए। ओके, अब व्हाट इफ, व्हाट इफ मैं इसको यू लिखूं, आप मुझे बताइएगा। इसका मतलब है कि ये है एट्थ नोट, देख रहे हो उसमें एक फ्लैग है, ये है एट्थ नोट, मतलब half beat, half plus one by four plus one by four कितना हुआ, पूरा हो गया, बिल्कुल हो गया। एक और वर्जन लिखता हूं इसका, one by four, one by four और हाफ हो गया एक। तो इसको इन फॉर्म में भी लिखा जा सकता है। इसको कैसे काउंट करेंगे, ये है वन ई, ये वन ई ले जाएगा क्योंकि ये वन ई एन आ, अब ये देखो ये हाफ है ना, तो ये हाफ वन ई ले गया और यहाँ बचा एन आ। तो हम इसमें ना ई बोलते नहीं, हम इसको ऐसे बोलते हैं one N a, one N a. Okay, similarly ये रहा वन ई और ये एन अ ले जाएगा, एन अ पॉइंट फाइव जीरो ले जाएगा। सो हम इसको बोलते हैं one E N, one N, one E N. अब इसको कैसे लिखेंगे एक बार देख लेते हैं, ये हमें कैसा मिल सकता है सॉन्ग्स में। One two three four, one E and two and three and four. फिर से slow, one E and two and three and four. I hope समझ में आ रहा हो, नहीं समझ में आ रहा हो पॉज करो, पीछे जाओ, फिर से एक बार देखो। मैं ऐसे लिख देता हूँ one E and a, two E ये खुद ले जाएगा तो ई नहीं बोलते हैं, एन अ बोलते हैं, जिस पे नोट होगा वो बोलेंगे। Okay, two N a, three E N. अब देखो नोट एन पे है ना, अ पे नहीं है, पर अ नहीं बोलेंगे, two E three E N two N ऐसे बोलेंगे। ओके, एंड फोर ई है। सो एक बार फिर से इसको काउंट करके दिखाता हूँ, one two three four, one E and two and three and four. I hope इतना समझ में आ गया हो। ओके, जल्दी से समझो, इतना समझ में आ गया तो अब आते हैं डॉटेड नोट्स पे। कुछ लोग डॉटेड सुन के खुश हो गए होंगे, बड़े हो जाओ।
Strawberry, vanilla gold, dark chocolate, tutti frutti कौन सा?
Do you like strawberries or chocolate?
क्यों?
अ, मीठे में कुछ ला रहा हूँ।
<laughs> डॉटेड नोट्स कई बार आपको ऐसा मिल सकता है कुछ ऐसा, या फिर ऐसा, या फिर ऐसा, या फिर ऐसा। अब डॉट का क्या मतलब है? See what dot does is, dot का मतलब होता है कि जो भी वैल्यू है नोट की, सपोज x, उसमें हाफ और ऐड कर दिया जाए उसी की वैल्यू। सपोज नोट की वैल्यू है फोर, फोर के आगे लगा दिया है डॉट, इसका मतलब है ये फोर बीट तक नहीं बजेगा, ये बजेगा four plus half of four which is four plus two is six. Okay, now this two होती है ना इसकी, बट इसके आगे डॉट लग गया है, two plus half of two which is three, ये थ्री बीट्स तक बजेगा। सिमिलरली ये कितनी बीट तक बजेगा जरा मुझे बताइए कैलकुलेट करके। So one plus half of one which is one and half, so ये डेढ़ बीट तक बजेगा, सो वन पॉइंट फाइव बीट्स। ओके, ये कितना बजेगा? अगर आपने ये फिगर आउट कर लिया तो, तो आप बहुत ही तगड़े हो। ये वैसे हाफ होता है, हाफ का आधा कितना हुआ पॉइंट टू फाइव, तो ये पॉइंट सेवन फाइव बीट्स बजेगा which is three by four beats बजेगा ये। Okay, point seven five beats. Okay, समझ में आ रहा है इतना? अब थोड़ा कॉम्प्लिकेट करते हैं क्योंकि इतना हलवा मिलने नहीं वाला है सॉन्ग्स में, हमें पता ही है सॉन्ग्स में मुश्किल चीज़ें मिलती हैं। हलवा तो मेरे बोर्ड पे मिलता है। किसी महान आदमी ने कहा है जोश और जलवा खाएँगे हलवा। एनीवेज, मेरी बीसी ख़त्म होती है, आप लोगों को कुछ सिखाना है, सिखा देता हूँ <clears throat> वरना गालियाँ मिलेंगी कमेंट्स में। देखो अभी हमने पढ़ा था सिक्सटीन्थ नोट्स, वन ही है ना, याद है ना? आई होप याद है। अब देखो इसको समझो, कई बार आपको ये मिलने वाला है। अब इसका क्या मतलब है? डॉट भी लग गई, ये भी हो गया। पहली बात डॉट हटा दो तो ये क्या है? ये एक एट्थ नोट है ना, एट्थ नोट है। ओके, सो इसको हाफ बीट मिलती है, याद है ना? ये वन ई के बराबर होता है, याद है ना? क्योंकि अगर मैं इसके पैरेलल ये बनाऊं, ये देखो, शायद आपको इससे ज्यादा अच्छा समझ में आएगा। मैंने पैरेलल ये बना दिया, ओके, वन ई एंड आ। अब ये देखो, ये जो इकलौता एट्थ नोट है ये टू सिक्सटीन्थ नोट्स के बराबर होता है, सो ये वन ई इसने घेर लिया, ठीक है। अब जैसी मैंने इसके आगे डॉट लगाया, ये रहा वन ई और जो डॉट है ना वो इसके हाफ के बराबर है। सो, अभी हमने पढ़ा था इसका हाफ क्या होता है, इसका हाफ ये होता है, होता है कि नहीं होता है। सो, ये डॉट है उसने ये वाला घेर लिया, एन, एन जो है वो डॉट ने घेर लिया, एन डॉट ने घेर लिया, अ ये रहा। हमें बजाना क्या है, हमें बस फर्स्ट बजाना है और अ बजाना है। आप नोट देख रहे हो ना, नोट ये है और ये यहाँ पे नोट लिखा हुआ है, वन पे और अ पे नोट लिखा हुआ है और कहीं पे कुछ नहीं लिखा है, बाकी तो सब मैं आपको समझा रहा हूँ। इसको हम ऐसे बजाएंगे वन ई एन, इसको कैसे बजाएंगे वन वन। सो अगर एक आपको बार में ये पूरा मिल जाए, कैसे, ऐसे फोर बाय फोर हमारा बेस्ट फ्रेंड वन ई एन, और दूसरा वही जो अभी डिस्कस किया, यहाँ पे डॉट, यहाँ पे ये, यहाँ पे सपोज एक क्रॉशेट है, यहाँ पे फिर से वही कर लेते हैं और अच्छा समझ में आएगा। अब इसको कैसे काउंट करेंगे, ध्यान से सुनना। पहले मैं खुद को एक बीट देता हूं, one two three four, one E and two three four. So one E and a two a three four. अब टू ई एन, ई एन यहाँ पे खप गया है, ई एन यहाँ पे खप गया है, इसलिए ई एन नहीं बोल रहा हूँ। जहां पे नोट्स होंगे केवल वही बोलना है, लास्ट टाइम भी बताया था। फिर से करते हैं और slow, one two three four, one E N two three four. क्या कहते हो, समझ में आया? एक और आप लोगों को प्रैक्टिस करवा देता हूँ अपने साथ, पूरा कस के बिछा देता हूँ तो काफ़ी अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी। Sorry, one two three four, one two three four. क्या कहते हो, समझ में आया नहीं आया? पॉज करो, फिर से पीछे जाओ, फिर से समझो। होप आप लोगों को डॉट समझ में आ गई हो, डॉटेड नोट समझ में आ गई हो। टाइज पे आते हैं। टाई क्या करता है, मैं आपको एक एग्जांपल देके समझाना चाहता हूँ। सपोज मुझे ऐसे नोट्स की मेलोडी बनानी है जो सारे थ्री थ्री बीट्स की नोट्स हों। आ, कैसे, एक एग्जांपल ले लो, थ्री बीट्स। अब ये थ्री कैसे हुआ आप पूछोगे, क्योंकि ये टू बीट्स है, इसके आगे लगी है डॉट, डॉट क्या करता है हाफ और इसको दे देता है two, which is three beats. Okay, अब इसके आगे लग गई है डॉट, थ्री हो गया। अब हम यहाँ पे फिर से थ्री तो बना नहीं सकते हैं, तो हम क्या करेंगे, हमारे पास क्योंकि एक की जगह बच रही है, फोर बाई फोर है ना, वन टू थ्री फोर, ये जगह एक ही की बच रही है। ओके, हम एक इधर लेंगे और दो से इसको ऐड कर देंगे तो टा टा। ऐड करने के लिए जब भी बार खत्म हो जाए टाई लगाया जाता है, टाई लगाया जाता है। पर ये दोनों नोट्स सेम पिच के होने चाहिए, ये this is the condition. Same pitch के नहीं है तो टाई नहीं लग सकता है। ओके, डिफरेंट पिच के होंगे तो ऑफ कोर्स सोर्स को फिर से साउंड निकालनी पड़ेगी ना, तो सस्टेन तो करेगा ही नहीं। अगर कोई, अ, कुछ भी नोट निकाल रहा है, उसको नोट चेंज करना है तो उसको फिर से एक बार आवाज़ निकालनी पड़ेगी, तो it won't sustain. Okay, so tie ऐसे करेंगे। अब ये तीन बीट तक चला गया, यहाँ पे इसने दो बीट्स घेर ली, दो बीट खाली है, फिर से हमें तीन बीट का बनाना है। हम कैसे करेंगे, पहले दो बीट घेरो, घेर ली, अगले बार पे आओ एक बीट और घेर लो, समझे, इजी ना। अब एक घेर ली, तीन बीट खाली बच रही हैं, इजी, टू थ्री फोर घेर लिया इसने। अब इसको एक बार बजा के देख लें, वन टू थ्री फोर, टा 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 टा। सारे थ्री बीट वाले नोट्स हैं, क्या समझे, सारे थ्री बीट वाले नोट्स हैं। ओके, आप लोगों को समझाने के लिए एक और एग्जाम्पल, अ, ले लेते हैं ताकि और क्लैरिटी से समझ में आए। बाय द वे, जिसने मेरे को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करो। इंस्टाग्राम पे Akki himself is my handle, वहाँ पे मैं और मेरी टीम आप लोगों को व्हाट्सएप और स्काइप पे भी सिखा रहे हैं, जिसको एडवांस और एडवांस सीखना हो। Anyways, let's get back to our business. So एक और एग्जाम्पल ले रहे थे हम ना। पहला नोट है हमारा एक बीट का, ओके। दूसरा नोट हमें चार बीट का लेना है। चार बीट का कैसे लोगे, एक बीट तो इसने घेर ली, चार बीट का ऐसे लोगे, तीन घेरो, तीन इससे घेरा जाता है हमें पता ही है, टू थ्री फोर इसने घेर लिया, पर चार बीट चाहिए ना, ये कर लो। सो, हमने टाई भी यूज किया, डॉट भी यूज की। सो डॉटेड नोट पे टाई लगा दी, डॉटेड नोट प्लस टाई, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। हो जाए तो बुरा मत मानना, कभी गाने में ऐसा मिल जाए। टा टा, अगेन मेरे को चार बीट्स देनी हो सपोज, एक और ऐसा हो गया और अब मेरे को देनी है चार बीट्स, ठीक है। दो तो इन्होंने घेर ली, मुझे चार बीट का एक नोट चाहिए, मैं क्या करूँगा, बहुत सिंपल है, ऊपर यही किया था। लो जी चार बीट मिल गई, तीन चार इसने घेर लिया, वन टू इसने घेर लिया, यहाँ पे कुछ भी होगा, यहाँ पे सपोज है वन ही है ना, और ये अब मैं इसको बजा के दिखाऊं, इससे क्या होगा आपको पुराना ये वाला भी रिवाइज हो जाएगा अगर आपने नहीं देखा है, प्लीज। ओके, अगर आपको डॉटेड नोट्स आती हैं, अगर आपको टाइज आती हैं, अगर आपको सिक्सटीन्थ नोट्स आते हैं, आपको बॉलीवुड ट्यून लिखने से कोई नहीं रोक पाएगा, मैं भी नहीं रोक पाऊंगा। सो, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो, लाइक करो, इंस्टाग्राम में मेरे को फॉलो करो, हकीम सेल्फ my handle ऊपर आई बटन पे या फिर एंड स्क्रीन पे आपको दूसरा वीडियो मिल जाएगा, उसमें हम लिखेंगे साथ D D L J staff notation पे। चीयर्स।